Hello friends, welcome to my YouTube channel mission one way, जिसमें आज हम लोग बात करेंगे B.Ed सेकेंड ईयर के एक प्रश्न है जिसका नाम है समस्या समाधान। इससे संबंधित जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं ये सी नाइन पेपर का है, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं कि समस्या समाधान से संबंधित जो है क्वेश्चन जो है किस टाइप से पूछे जाते हैं, तो वो हम लोग एग्जाम में देखते हैं कि समस्या समाधान से आप क्या समझते हैं, इसके विभिन्न सोपान को लिखें। तो समस्या समाधान से आप क्या समझते हैं और इसके विभिन्न सोपानों को लिखने के लिए एग्जाम में कहते हैं, तो इसको हम लोग देखते हैं और अच्छे से, ठीक है। तो इसका रूपरेखा कैसे बनेगा, तो रूपरेखा में हम लोग लिखेंगे सबसे पहले प्रस्तावना, ठीक है, समस्या समाधान का अर्थ एवं परिभाषाएं, समस्या समाधान के विभिन्न सोपान और लास्ट में हम लोग क्या लिखेंगे, निष्कर्ष, ठीक है। तो इसका रूपरेखा में हम लोग देखिए प्रस्तावना, समस्या समाधान का अर्थ एवं परिभाषा, समस्या समाधान के विभिन्न सोपान और लास्ट में हम लोग निष्कर्ष, ठीक है। तो हम लोग प्रस्तावना में देखते हैं, प्रस्तावना में लिखे हैं कि हमारा भारत देश एक विभिन्नताओं का देश है। सही बात है, हमारा भारत देश जो है एक विभिन्नताओं का देश है, जहाँ प्रत्येक व्यक्ति के पास कुछ ना कुछ बातों से बातों से को सोच सोचते रहते हैं। किसी को आर्थिक से संबंधित, किसी को अधिगम से संबंधित, किसी को समाज से संबंधित, परिवार से, विद्यालय से आदि तमाम जो है बातों से जो है सभी व्यक्ति जो है एक दूसरे से क्या होते हैं, वो संबंधित समस्या से ग्रसित होते हैं, ठीक है। तमाम बातों से वो चिंतन में रहते हैं, जिससे वो उन सभी चिंतन को हल करने का प्रयास करते रहते हैं। इसी चिंतन को हल करने के प्रयास को समस्या समाधान कहते हैं। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, समस्या समाधान कहते हैं कि कोई व्यक्ति जो आर्थिक संबंधित, अधिगम संबंधित या समाज से संबंधित या विद्यालय से या परिवार से किसी भी तरह से वो जो है चिंतन करते हैं, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, समस्या समाधान। इसी को हम लोग समस्या समाधान कहते हैं, ठीक है। अतः समस्या समाधान प्राचीन काल से चली आ रही एक चिंतन है, जिससे व्यक्ति हर समय किसी न किसी समस्या को लेकर चिंतन पूर्ण रहते हैं। मतलब यह जो है एक प्राचीन काल से जो है चली आ रही एक प्रक्रिया है, जिसको व्यक्ति जो है किसी न किसी रूप से जो है एक किसी एक चिंतन को लेकर जो है वो चिंतनपूर्ण रहते हैं किसी एक बात को लेकर, ठीक है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि समस्या समाधान एक प्रकार का चिंतन का मार्ग है, ठीक, जो अपने संज्ञानात्मक पक्षों के द्वारा उनके उद्देश्यों की प्राप्ति के लक्ष्य तक पहुंचता है। मतलब इस प्रकार हम कह सकते हैं कि समस्या समाधान एक प्रकार का क्या है, चिंतन का मार्ग है, जिसके द्वारा जो है वो अपने संज्ञानात्मक पक्षों यानी कि अपने मस्तिष्क द्वारा जो है अपने उद्देश्यों की क्या करती है, वो प्राप्ति कर लेती है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं समस्या समाधान का अर्थ, मीनिंग ऑफ problem-solving. समस्या समाधान का सामान्य अर्थ होता है लक्ष्य को प्राप्त करने में आने वाली समस्याओं का समाधान या तर्क युक्तिसंगत या नियमित चिंतन का एक रूप है, ठीक है। उसी को हम लोग क्या कहते हैं, समस्या समाधान कहते हैं। अर्थात समस्या समाधान कठिन या कठिन मुद्दों के समाधान को व्यवस्थित तरीके से कार्य करने के लिए खोजने की प्रक्रिया है। हम कह सकते हैं कि जब कोई मनुष्य के सामने कोई समस्या आती है तो वह समस्या के लिए समाधान के लिए चिंतन आरंभ करता है। उचित चिंतन के द्वारा समस्या समाधान खोजता है। अर्थात समस्या समाधान वो प्रतिमान है जिससे जिसमें तार्किक चिंतन निहित होता है। इसमें जो है लगातार जो है व्यक्ति क्या करते हैं, लगातार समस्या से जो है चिंतन करते हैं ताकि उसका जो है वह समाधान खोज सके, ठीक।
समस्या समाधान एक प्रमुख संज्ञानात्मक व्यवहार है। इसकी आवश्यकता उस समय होती है जब व्यक्ति किसी लक्ष्य तक पर पहुंचना चाहता है, परंतु लक्ष्य आसानी से उपलब्ध नहीं होता है। मतलब समस्या जो है तब होती है जब व्यक्ति जो है किसी लक्ष्य तक पहुंचना चाहता है तो उसको जो है वहाँ तक नहीं पहुंचती है, तो उस व्यक्ति में जो है क्या आ जाती है, समस्या आ जाती है। ठीक है, उपयुक्त बातों से स्पष्ट होता है कि समस्या समाधान एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति समस्या के वर्तमान अवस्था से लक्ष्य अवस्था की ओर जाता है। ठीक है, मतलब समस्या समाधान एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें जो व्यक्ति अभी वर्तमान समय से जो अवस्था से जो है लक्ष्य अवस्था की ओर जाता है। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पे समझ गए समस्या समाधान का अर्थ। अब कुछ मनोवैज्ञानिकों ने इसका परिभाषा दिए थे। पहला दिया था बेरन के अनुसार समस्या समाधान एक मानसिक प्रक्रिया है जिसमें विभिन्न अनुक्रियाओं को करने तथा चुनने की क्रिया शामिल है ताकि वांछित उद्देश्यों की प्राप्ति की जा सके। ठीक है, तो ये बेरन बोले थे समस्या समाधान का परिभाषा। दूसरा है स्टेनले ग्रे के अनुसार समस्या समाधान वो ढांचा या प्रतिमान है जिसमें तार्किक चिंतन निहित होते हैं। इसमें जो है समस्या समाधान वो प्रक्रिया है जिसमें जो है तार्किक चिंतन क्या होते हैं, निहित होते हैं। ये स्टेनले ग्रे के अनुसार था। तीसरा है स्किनर के अनुसार समस्या समाधान किसी लक्ष्य की प्राप्ति में बाधक प्रतीत होती कठिनाइयों पर विजय प्राप्त करने की क्या है, प्रक्रिया है। ठीक है, और लास्ट में है वेरोन के अनुसार समस्या समाधान में विभिन्न अनुक्रियाओं को करने या उन उनमें से चुनने या प्रयास सम्मिलित होते हैं ताकि वांछित लक्ष्यों की प्राप्ति की जा सके। तो यहाँ हम लोग देखें समस्या समाधान के जो है विभिन्न मनोवैज्ञानिकों ने अपने अनुसार विभिन्न विभिन्न परिभाषा दिया था। पहला दिया था बेरन के अनुसार, दूसरा दिया था स्टेनले ग्रे के अनुसार, तीसरा में था स्किनर के अनुसार और चौथा था वेरोन वेरोन के अनुसार था। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं समस्या समाधान के विभिन्न सोपान, different step of problem solving. ये पूछते भी एग्जाम में कि समस्या समाधान के विभिन्न सोपान क्या क्या हैं। तो समस्या समाधान के विभिन्न सोपान निम्नलिखित हैं। तो हम लोग इसको देखते हैं समस्या समाधान के विभिन्न सोपान। तो पहला में समस्या के स्वरूप को समझना। सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि समस्या के स्वरूप किस टाइप से है, तो उसको समझते हैं। पहला चरण स्टेप यही है। ठीक है, दूसरा में हम लोग लिखते हैं कि समस्या के बारे में सोचना। तीसरा में समस्या समाधान के विभिन्न उपायों में से उत्तम के बारे में निर्णय करना। ठीक, और चौथा में है उत्तम उपाय को कार्यान्वित करना, और पांचवा में है कार्यान्वित समाधान का मूल्यांकन करना, और छठा में है हल को प्रयोग में लाना। ठीक है, तो यहाँ हम लोग देखें कि छः जो है समस्या समाधान के सोपान है। पहला हो गया समस्या के स्वरूप को समझना, ठीक है, दूसरा में समस्या के बारे में सोचना, तीसरा में समस्या समाधान के विभिन्न उपायों में से उत्तम के बारे में निर्णय लेना। मतलब बहुत सारे जो है समस्या के समाधान को सोचे, उसमें से जो है जो सबसे अच्छा रहेगा, उत्तम रहेगा, उसी के बारे में निर्णय लेना। चौथा में उत्तम उपाय को क्रियान्वित करना, और पांचवा में क्रियान्वित समान समाधान का मूल्यांकन करना, जो आप काम किए उसका फिर मूल्यांकन करना। और छठा में है हल का प्रयोग में जो है लाना है। ठीक है, तो यहाँ हम लोग देखिए समस्या समाधान के जो है छः सोपान थे। अब हम लोग एक एक करके सब सोपान के बारे में चर्चा करते हैं। पहला में है समस्या के स्वरूप को समझना, understanding the nature of problem. इस चरण में सर्वप्रथम समस्या हल करने वाला समस्या से परिचित होता है। इस चरण में जो सबसे पहले समस्या का जो हल करता है वो समस्या से परिचित होता है, मतलब समस्या को जानता है कि समस्या क्या है और वो समस्या हल करने में आने वाली कठिनाइयों और निर्देशों के संबंध में विचार करता है। ठीक है, उससे संबंधित जो है वो जो है क्या करते हैं, उस समस्या से संबंधित विचार करते हैं, जिससे वह उस समस्या के बारे में संबंधित अधिक से अधिक सूचना संकलित करता है। ठीक है, तो यहाँ हम लोग देखिए पहला में देखे थे समस्या के स्वरूप को समझना, देखिए दूसरा में आएगा समस्या के बारे में सोचना, जनरेटिंग सॉल्यूशन। ठीक है, जब आप समस्या से भली-भांति परिचित हो जाने के बाद उसे भती उसे भली प्रकार से समझना चाहिए, उसे अन्य अन्य समस्या से अलग कर उसकी व्याख्या भली प्रकार करनी चाहिए। मतलब समस्या को जो है जब आप समझते हैं उसके बारे में जो है फिर अच्छे से जो है उसके बारे में क्या करना चाहिए, सोचना चाहिए। समस्या के महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में जानकारी रखना सफल चिंतन की एक कुंजी होती है। ठीक है, तो अतः समस्या को भली प्रकार समझने से उसके हल करने में सहायता मिलती है। तो यहाँ हम लोग देखें समस्या के बारे में सोचना था। ठीक है, तो तीसरा में फिर आया है समस्या समाधान के विभिन्न उपायों में से उत्तम के बारे में निर्णय करना, judging the best among the likely solution. ठीक है, तो यहाँ हम लोग देखते हैं कि समस्या के विभिन्न समाधानों में से उत्तम के बारे में निर्णय करना। आप समस्या से परिचित एवं उसके बारे में सोचने के बाद अब आप विभिन्न उपायों में से उत्तम के बारे में समाधान का निर्णय करेंगे। मतलब समस्या जो है किसी भी प्रकार का हो उसका समाधान हम लोग कई रूपों में देखते हैं, तो उसमें से जो उत्तम समस्या का समाधान होगा तो उसी को जो हम लोग क्या करेंगे उसका चयन करेंगे, निर्णय करेंगे। ठीक है, आपके पास पर्याप्त सूचना का होना आवश्यक है। यदि पर्याप्त सूचना नहीं है तो चेष्टा करते रहना चाहिए जब तक वो प्राप्त ना हो। हम लोग जो है समस्या का समाधान जो है तब तक करेंगे जब तक हम लोग को उसका समाधान प्राप्त ना हो। ठीक है, चौथा में देखते हैं उत्तम उपाय को कार्यान्वित करना, carrying out of the best solution. अब आप उत्तम उपाय का निर्णय लेने के बाद उसे क्रिया प्रदान करना, उसे एक व्यवस्थित रूप से क्रियान्वित करना। आप जो उत्तम निर्णय लिए, समाधान लिए, अब उस पर जो है आपको क्या करना है, कार्य करना है। तो वही है कि उत्तम उपाय का क्रियान्वयन करना। ठीक है, और पांचवा में हम लोग देख रहे हैं कि क्रियान्वयन समाधान का मूल्यांकन करना। अब जो फिर आप काम कर रहे हैं फिर उसका हम क्या करेंगे, मूल्यांकन करेंगे। ठीक है, evaluation of solution carry out. इसमें आप समस्या के मूल्य को निर्धारित करते समय तीन बातों पर प्रथम ध्यान रखना चाहिए। प्रथम, क्या प्राप्त निष्कर्ष द्वारा समस्या का पूर्ण हल प्राप्त हो जाता है? जो भी आप जो है उससे समाधान कर रहे हैं तो क्या आपका वो पूर्ण रूप से हल हो, हो रहा है? दूसरा में है, क्या आप हल पूर्व में स्थापित तथ्यों और सिद्धांतों के अनुकूल हैं? और तीसरा में है, कि उन नकारात्मक बातों को ध्यान में रखना चाहिए जिनके कारण निष्कर्ष पर संदेह हो सकता है। तो नकारात्मक बातों पर भी ध्यान रखना है कि समस्या से सम-, समाधान जब आप कर रहे हैं तो कोई जो है नकारात्मक बातें आ रही है तो उससे संबंधित जो है फिर किसी तरह का संदेह हो तो उसको फिर जो है उस समाधान को हटा देना चाहिए, ठीक। और छठा में हल का प्रयोग में लाना। समस्या का हल करना मात्र उद्देश्य की पूर्ति नहीं होती, इसके लिए प्राप्त हल का प्रयोग करना ही समस्या के हल का वास्तविक उद्देश्य पूर्ण होता है। जैसे बालकों को वर्णमाला कैसे सरलता से सिखाई जाए, इस समस्या का हल यह, यह है कि प्रत्येक अक्षर को उसके चित्र के साथ प्रस्तुत किया जाए तो वह वर्णमाला सरलता से याद हो जाएगी। जैसे क के साथ कबूतर का चित्र, मतलब बच्चों को जो है अगर हम लोग अगर सिखाते हैं, कोई किसी भी चीज़ सिखाते हैं तो या वर्णमाला ही उसको हम सिखाते हैं तो उसको जो है उस वर्णमाला के साथ अगर उसका चित्र दिखाएं तो बच्चे को जो है जल्दी सीख जाता है, ठीक है। तो ये हम लोग देखें assessment for learning में चैप्टर में कि जो है कैसे हम लोग समस्या का, किसी भी समस्या का समाधान करते हैं बच्चे को सिखाने में, तो उसके जो है वास्तविक चित्र दिखा के जो है तुरंत बच्चे जो है अपने सीख लेते हैं, ठीक है। और लास्ट में हम निष्कर्ष में देखते हैं, उपयुक्त बातों से स्पष्ट होता है कि समस्या समाधान एक प्रकार का मार्ग है जिससे विभिन्न तर्कों के द्वारा समस्या को सुलझाने का एक युक्त बन जाता है जो धीरे-धीरे विकसित हो जाता है। इस प्रकार हम लोग देखें कि समस्या समाधान एक प्रकार का मार्ग है, ठीक है, जिससे जो हम विभिन्न समस्याओं को जो क्या कर सकते हैं, समाधान कर सकते हैं। अतः समस्या समाधान एक संज्ञानात्मक के द्वारा अपने उद्देश्यों की पूर्ति का एक क्या है, एक साधन है जिससे हम लोग जो है किसी भी समस्या को जो है हल कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आप लोग को जो है समस्या समाधान समझ में आ गया होगा। इसी तरह आप लोग मेरे चैनल को बने रहे और प्लीज़ जो सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वो सब्सक्राइब कर लें और किसी तरह का जो है प्रॉब्लम होने पर वो कमेंट में ज़रूर लिखें और लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें, ठीक है। तो हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।